प्रिये विध्यारतियों, आसे एकियों नाइस पर्ट साला में आपका स्वागत है अब हम क्वेशन नम्बर तीन करेंगे क्वेशन नम्बर तीन है के कामान याद दीजिए यदि त्रिवुज का शित्रफ़ पैंतीस वर्गी काई है और इसके सीर्स दिस बन दिस बन था दिस बन है देखिए सौलव सो देखिए आप ये बोल सकते हैं ये त्रिवुज हैं और इस त्रिवुज के जो सीर्स हैं वो के 4 है 2,6 और ये आप बोल सकते हो 5,4 और यह आप 35 square को यहां पर mention कर सकते हो और मैं आपको बात और मौन देता हूं कि आपको भरही मैं notes पहले से लिखे होई बेज़ देता हूं लेकिन आपको जो यहां पर पढ़ाया जा रहा है यहीं से आप सीधा note करें तो जादा बेट रहेगा क्योंकि इससे आपको अपनी class की फिलिंग आएगी और बीट बीच में आप स्क्रिम्सोर्ट पे ले सकते हैं उससे आपको और ज्यादा फाइना मिलेगा तो देखिए गार के फूर टू कोमा माइना सिक्स और फाइब कोमा फूर और आपको बता दिया कि इस तिर्बुज का शेत्रफल 35 वर्ग इकाई है तो देखिए नाओ तिर्बुज का शेत्रफल क्या है 35 वर्ग इकाई है तो अब यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा 35 वर्ग इकाई और उसके बाद आप सीधा लिखिए डेल्टा इक्वल टू 35 वर्ग इकाई अब इससे जो अगला लाइन होगा यहाँ पर जो आएगी उसको मैं यहाँ पर मेंसन करता हूँ क्या होता है 1y2 और x1y1 1 x2y2 1 x3y3 1 तो देखिए के 4 1 2-6 1 और 5-4 1 इक्वल 2 क्या होगा यहाँ पर आपको 35 वर्ग काई जो लिखा हूँ मिल रहा है इसको क्या लिखेगे प्लस माइनस 35 क्योंकि डिटेमिनेंट की वैल्यू नेगेटिव आ सकती है पोजिटिव आ सकती है इसलिए आपको दोनों ही वैल्यूस को रखना है इस बात भाद की जब आपको छेत्रफल निकालना हो तो वो हमेशा पोजिटिव आएगा और छेत्रफल दिया गया हो और छेत्रफल के बाद आपको कोई सिर्स पुक का रिदर सांग कुछे उस टाइम और चेत्रफल को आपको प्लस माइनस लेके सौर्फ करना है एक बार आप इसे नोट को लेजिए इस तिन सोट को लेजिए अब देखिए इसके आगे कैसे होगा यहां से के फोर वान टू माइनस सिक्स वान फाइन फोर वान और यह जब टू देजाएगा वज़े रुणा हो करके तो पैंतिस दूना सक्तर अब इसे आप सोल कर सकते हो तो देखिए के इंटो क्या होगा माइनस सिक्स और माइनस फोर और उसके बाद क्या लिखोगे माइनस फोर टेक होगी प्लस माइनस तो माइनस फोर माइनस फोर उसके बाद देखिए इसको उटा दिया इसको उटा दिया किया है तो माइनस फ्वाई तो माइनस फ्वाईं और तो देखिए क्या आएगा एट प्लस थर्टी और इकल टू क्या होगा प्लस माइनस स cvn यही है उसके बाद इसे solve करो माइनस 10 के और यहां से क्याएगा माइनस प्लस ट्वैल यहां से क्या आया माइनस 3 और इससे बटिप्लाई करोगे तो क्याएगा प्लस का 12 और यहां पर क्याएगा प्लस 38 एकवाल टू प्लस माइनस 70 और यहां से क्या होगा माइनस 10 के प्लस 50 एकवाल टू प्लस माइनस 70 अब यहां पर दो condition बनती है फर्ट तो आप ऐसे लिखिए taking positive sign और यहां पर लिखिए taking negative sign इसका मतलब प्लस चिन लेने पर और यहां पर माइनस चिन लेने पर उसके बाद देखिए माइनस 10 के प्लस 50 बड़ाबर 70 और यहां से क्या होगा minus 10 के equal to 70 minus 50 20 होगा और यहां से आप पर सकते हो के equal to क्या हैगा minus 2 ऐसे ही आप यहां पर करिए 10 के plus 50 equal to minus 70 और minus 10 के equal to minus 70 minus 50 यहरी minus 10 के बरावर minus का 120 cancel out होगा जीरो से जीरो तो के equal to क्या है 12 तो आपके पास क्या-क्या values आई के equal to minus 2 और के equal to 12 इस प्रकार से हमने इस question को solve किया है केवल और केवल इसमें आपको एक बात ध्यान रखनी है कि जब आपको शित्रफल question में दिया जाए तो आपको प्रस्ट माइनस लगाना है और जब आपको शित्रफल निकालना हो उस ताइम आपको पोजिटिव आंसर देना है बस इतना ही ध्यान रखना है